चालीस के दशक की एक ऐसी एक्ट्रेस थी जिसकी खूबसूरती को लोग आज भी याद करते हैं, जिन्हें कभी वीनस ऑफ इंडियन सिनेमा कहा गया तो कभी उन्हें द ब्यूटी ऑफ ट्रेजेडी के नाम से भी पुकारा गया, जिनकी खूबसूरती के चर्चे सिर्फ देश ही नहीं बल्कि विदेशों तक थे और उन्हें हॉलीवुड फिल्मों में भी काम करने का ऑफर मिलते थे। कभी madhubala की शादी dilip kumar से होती होती रह गई तो कभी उनका अफेयर kishore kumar और प्रेमनाथ के साथ भी रहा। आज के ब्लॉग में हम बॉलीवुड की बेहद खूबसूरत अभिनेत्री madhubala के बारे में जानेंगे। madhubala का जन्म 14 फरवरी 1933 को दिल्ली में हुआ था। बचपन में उनका नाम मुमताज जहान देहलवी था। फिल्मों में आने से पहले उन्होंने अपना नाम बदलकर madhubala रख लिया था। उनका ये नाम उन्हें बॉलीवुड की लेजेंडरी एक्ट्रेस देविका रानी ने रखा था। बचपन से ही उनके दिल में छेद था और इस बीमारी की वजह से डॉक्टर ने उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा आराम करने की सलाह दी थी, लेकिन घर की इकोनॉमिकल कंडीशन अच्छी नहीं होने की वजह से उन्होंने बहुत छोटी सी उम्र में ही काम करना शुरू कर दिया था। madhubala के पिता का नाम अता उल्ला खान और माता का नाम आयशा बेगम था। madhubala 11 भाई बहनों में पांचवी संतान थी। madhubala के पिता अता उल्ला खान शुरुआत में पेशावर, पाकिस्तान में एक तम्बाकू फैक्ट्री में काम करते थे। नौकरी खोने के बाद उनके पिता पहले दिल्ली और बाद में मुंबई पहुंचे। इसी दौरान madhubala का जन्म दिल्ली में हुआ था। साल 1944 का समय उनके परिवार के लिए बेहद ही दुखद था। इस दौरान डॉक एक्सप्लोजन में उनका घर तबाह हो गया था और इस हादसे में madhubala की तीन बहनें और दो भाई मारे गए थे। इस हादसे में बचने वालों में madhubala के अलावा उनकी पांच बहनें और उनके पेरेंट्स थे और ये लोग भी इसी वजह से बच गए थे कि वे लोग एक लोकल सिनेमा घर में फिल्म देखने गए थे। एक्ट्रेस के पिता अता उल्ला खान अपनी बेटियों को पढ़ाने के फेवर में नहीं थे। यही वजह रही कि madhubala और उनकी बहनें पढ़ाई नहीं की। madhubala खुद से ही उर्दू और हिंदी पढ़ना और लिखना सीखी, लेकिन वो अंग्रेजी का एक शब्द भी नहीं बोल पाती थी। madhubala को शुरू से ही फिल्में देखना बहुत पसंद था और वह अपनी माँ के सामने फिल्मों के कुछ सीन का नकल करती रहती थी। इसके अलावा उन्हें डांस करना भी बेहद पसंद था। madhubala शुरू से ही फिल्मों में काम करना चाहती थी, लेकिन उनके पिता इसके सख्त खिलाफ थे। हालांकि जब उनकी नौकरी चली गई तो उन्होंने अपना फैसला बदल दिया। सात साल की उम्र में madhubala को खुर्शीद अनवर की रचनाओं के गानों के लिए ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन पर स्टेशन पर अपॉइंट किया गया। यहाँ काम करते हुए उनकी जान पहचान बॉम्बे टॉकीज के जनरल मैनेजर राय बहादुर चुन्नीलाल से हुई और उन्होंने madhubala को मुंबई आने की सलाह दी। साल 1942 में madhubala को फिल्म बसंत में एक चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर काम करने का मौका मिला। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ज़बरदस्त हिट रही थी और इस फिल्म में madhubala की काम की खूब सराहना भी हुई थी।
इसके बाद साल 1944 में से लेकर साल 1946 तक उन्होंने फ़िल्म मुमताज़ महल, धन्ना भगत, राजपुतानी, फुलवारी और पुजारी जैसी कई फ़िल्मों में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया। इस फ़िल्मों में काम कर उन्होंने बेबी मुमताज़ के रूप में खूब पॉपुलैरिटी हासिल की। madhubala ने बतौर लीड एक्ट्रेस अपनी फ़िल्म करियर की शुरुआत साल उन्नीस में फ़िल्म नील कमल से की। इस फ़िल्म में राज कपूर के साथ उनकी जोड़ी खूब पॉपुलर हुई और फ़िल्म की सफलता ने उन्हें रातों रात स्टार बना दिया। इसके बाद उन्होंने साल उन्नीस में ही राज कपूर के साथ फ़िल्म चित्तौड़ विजय, दिल की रानी और अमर प्रेम जैसी कई सफल फ़िल्मों में काम किया। इसके बाद वह फ़िल्म लाल दुपट्टा, पारस, सिंगार, पराई आग और दुलारी जैसी कई सफल फ़िल्मों में नज़र आई। साल उन्नीस सौ उनचास में उन्होंने भारतीय सिनेमा की पहली हॉरर फ़िल्म महल में काम किया। यह फ़िल्म अशोक कुमार के साथ madhubala की पहली फ़िल्म थी और फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर हिट साबित भी हुई थी। साल 1950 में उन्होंने फ़िल्म बेकसूर में काम किया, जो उस साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फ़िल्म बनी। साल उन्नीस सौ इक्यावन में उन्होंने फ़िल्म हँसते आँसू, बादल और संयम में काम किया, जो बॉक्स ऑफ़िस पर हिट फ़िल्म साबित हुई। इसके बाद साल उन्नीस सौ इक्यावन में फ़िल्म तराना में madhubala ने पहली बार dilip kumar के साथ काम किया। इस फ़िल्म में उनकी जोड़ी की खूब सराहना हुई और इसके बाद दोनों फ़िल्म संग दिल, अमर और मुगले आज़म में भी साथ नज़र आए। madhubala के समय अवार्ड सेरेमनी बहुत कम हुआ करती थी, इसलिए उनके नाम कुछ खास अवार्ड नहीं हैं। लेकिन साल 1960 में फ़िल्म मुगले आज़म के लिए उन्हें बेस्ट एक्ट्रेस के तौर पर फिल्म फेयर अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया था। इसके अलावा साल 1942 में अमेरिकी मैगजीन थिएटर्स आर्ट्स द्वारा madhubala को the biggest star in the world के खिताब से भी सम्मानित किया गया। बॉलीवुड के मशहूर डायरेक्टर बी आर चोपड़ा साल उन्नीस सौ सत्तावन में रिलीज़ हुई फ़िल्म नया दौर के लिए पहले dilip kumar और madhubala को साइन किए थे। फ़िल्म की 10 दिन की शूटिंग हो चुकी थी। इसके बाद वो फ़िल्म की 40 दिनों की शूटिंग मध्य प्रदेश के ग्वालियर में करना चाहते थे, क्योंकि वो फ़िल्म में गाँव का परिवेश को दिखाना चाहते थे। लेकिन madhubala के पिता अता उल्ला खान ने ग्वालियर में शूटिंग करने से इनकार कर दिया। madhubala को दिल की बीमारी थी, इसलिए उनके पिता चाहते थे कि फ़िल्म की शूटिंग फ़िल्म की शूटिंग ग्वालियर में ना करके मुंबई में ही स्टूडियो में किया जाए, लेकिन बी आर चोपड़ा को यह बात मंजूर नहीं थी। madhubala के पिता द्वारा शूटिंग के लिए मना करने के बाद बी आर चोपड़ा ने madhubala को फ़िल्म से बाहर कर वैजयंती माला को कास्ट कर लिया। इस बात से गुस्सा होकर madhubala के पिता ने बी आर चोपड़ा पर कॉन्ट्रैक्ट तोड़ने का आरोप लगाकर केस दायर कर दिया। इसके जवाब में बी आर चोपड़ा ने madhubala और उनके पिता पर काउंटर केस दायर कर दिया। जब ये मामला कोर्ट में पहुँचा तो जज तो जज के पूछे जाने पर dilip kumar ने भी डायरेक्टर बी आर चोपड़ा का साथ दिया।
ऐसे में madhubala और उनके पिता को दोषी माना गया। इसके बाद madhubala और dilip kumar के रिश्ते में खटास आनी शुरू हो गई और आखिरकार दोनों हमेशा के लिए अलग हो गए। हिंदी फिल्म जगत में कई ऐसी लव स्टोरी है जो वक्त के साथ धुंधली पड़ गई हैं और आज उनका नामो निशान भी नहीं है। ऐसे ही एक लव स्टोरी है madhubala और बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता प्रेमनाथ की। कहा जाता है कि madhubala का दिल अगर पहली बार किसी के लिए धड़का था तो वह प्रेमनाथ ही थे। प्रेमनाथ तो भी madhubala से बहुत प्यार करते थे, लेकिन शायद वक्त को दोनों का साथ मंजूर नहीं था। यही वजह रही कि दोनों की लव स्टोरी अधूरी रह गई और किसी को भी खबर नहीं हुई। madhubala और प्रेमनाथ की पहली मुलाकात साल उन्नीस सौ इक्यावन में फिल्म बादल के सेट पर हुई थी और इसके बाद दोनों फिल्म आराम और साकी में भी नजर आए। कहा जाता है कि madhubala अपनी हर फिल्म के हीरो और डायरेक्टर को गुलाब के फूल और लव लेटर देकर प्रपोज किया करती थी। साल उन्नीस सौ इक्यावन में फिल्म बादल में madhubala पहली बार प्रेमनाथ के साथ काम कर रही थी। फिल्म की शूटिंग के पहले दिन ही madhubala ने प्रेमनाथ के मेकअप रूम में जाकर उन्हें गुलाब के फूल और लव लेटर देते हुए प्रपोज कर दिया था। प्रेमनाथ को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था उनके साथ ये क्या हो रहा है। उन्हें यकीन भी नहीं हो रहा था कि दुनिया की सबसे खूबसूरत महिला उन्हें प्रपोज कर रही है। उन्होंने madhubala के प्रपोजल को तुरंत स्वीकार कर लिया और यहीं से दोनों की लव स्टोरी की शुरुआत हुई। प्रेमनाथ madhubala के प्यार में इस कदर डूब चुके थे कि वह उनसे शादी भी करना चाहते थे, लेकिन दोनों के प्यार के बीच में उनका धर्म सामने आ रहा था। हालाँकि प्रेमनाथ को धर्म बदलकर madhubala से शादी करने का प्रस्ताव भी मिला था, लेकिन प्रेमनाथ इस बात के लिए तैयार नहीं थे। इस तरह दोनों का रिश्ता सिर्फ छः महीने के लिए ही रहा। बाद में madhubala और dilip kumar के अफेयर की खबरें भी सामने आने लगी और प्रेमनाथ भी यह बात अच्छी तरह समझ चुके थे कि अब madhubala उनकी नहीं हो सकती है, लेकिन फिर भी वो madhubala को मन ही मन चाहते थे। प्रेमनाथ को पता चला कि madhubala के पिता बीमार हैं और आर्थिक संकट से गुजर रहे हैं, तो प्रेमनाथ उन्हें देखने गए थे और जाते-जाते एक लाख रुपए का चेक उनके तकिए के नीचे रख गए थे। madhubala और dilip kumar की पहली मुलाकात साल उन्नीस सौ इक्यावन में फिल्म तराना के सेट पर हुई थी। इस फिल्म के बाद दोनों फिल्म संगदिल अमर मुगले आजम में भी साथ नजर आए थे। कई फिल्मों में साथ काम करने की वजह से दोनों के बीच नज़दीकियां बढ़ी। दोनों करीब नौ साल तक रिलेशनशिप में रहे। दोनों ने सगाई भी कर ली थी, बस निकाह पढ़ना जाना बाकी था। लेकिन dilip kumar और madhubala के पिता के बीच मतभेद की वजह से उनका रिश्ता टूट गया। इन सब के बावजूद भी dilip kumar और madhubala शादी करने के लिए तैयार थे, लेकिन dilip kumar चाहते थे कि madhubala अपने पिता का साथ छोड़ते, जबकि madhubala चाहती थी कि dilip kumar उनके पिता से माफ़ी मांग ले। दोनों के रिश्ते में कड़वाहट इस कदर बढ़ गई थी कि दोनों में से कोई भी समझौते करने के लिए तैयार नहीं थे। दोनों की ईगो उन पर इस कदर हावी हो चुकी थी कि आखिरकार दोनों ने नौ सालों का रिलेशनशिप पल भर में ख़त्म कर दिया। madhubala और kishore kumar की पहली मुलाकात साल उन्नीस सौ छप्पन में फिल्म ढाके की मलमल के सेट पर हुई थी। इसके बाद दोनों साल उन्नीस सौ अट्ठावन में फिल्म चलती का नाम गाड़ी में भी साथ काम किया। इस दौरान जहां एक तरफ madhubala और dilip kumar का ब्रेकअप हो चुका था तो दूसरी तरफ किशोर कुमार का भी उनकी पहली पत्नी रूमा देवी से तलाक हो गया था। ऐसे में madhubala और किशोर कुमार के बीच नज़दीकियां बढ़ी और दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे। जब madhubala बीमार थी तब उन्हें इलाज के लिए लंदन ले जाने की प्लानिंग की जा रही थी। उस दौरान किशोर कुमार ने उन्हें प्रपोज किया। उनके पिता चाहते थे कि madhubala पहले वो पूरी तरह से ठीक हो जाए, उसके बाद शादी के बारे में सोचेंगे। लेकिन dilip kumar से गुस्सा होने की वजह से madhubala ने किशोर कुमार का प्रपोजल तुरंत एक्सेप्ट कर लिया। साल 1960 में madhubala ने किशोर कुमार से शादी कर ली और उस समय madhubala सिर्फ 27 साल की थी। शादी के बाद भी दोनों ने फिल्म महलों के ख्वाब, झुमरू और हाफ टिकट में साथ काम किया। शादी के बाद जब madhubala इलाज के लिए लंदन गई तो डॉक्टर ने साफ कह दिया था कि वो अब ज़्यादा दिनों तक जिंदा नहीं रह सकती है। इस बात से madhubala और किशोर कुमार दोनों को बहुत बड़ा झटका लगा। कहा जाता है कि किशोर कुमार को जैसे ही ये बात पता चली, उन्होंने मुंबई के क्वार्टर रोड में एक बंगला खरीद madhubala को नर्स और ड्राइवर के साथ छोड़ दिया। हालांकि madhubala की बहन मधुर भूषण ने एक एक इंटरव्यू में बताया था कि किशोर कुमार ने madhubala को उनके मायके में छोड़ा था। किशोर कुमार का कहना था कि वे काम के लिए सिलसिले में अक्सर घर से बाहर रहते थे। ऐसे में उनके लिए madhubala का ख्याल रखना पॉसिबल नहीं था। कहा जाता है कि किशोर कुमार madhubala से मिलने एक दो महीने में एक बार आया करते थे और madhubala भी इस बात से बेहद दुखी रहती थी कि उनसे मिलने कोई नहीं आता है। दिन पर दिन madhubala की हालत खराब होती जा रही थी। आखिरकार 23 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को 36 साल की उम्र में madhubala दुनिया को अलविदा कहकर चली गई। फिल्म इंडस्ट्री की सबसे खूबसूरत एक्ट्रेस में से एक madhubala madhubala को दिल से जुड़ी एक रेयर बीमारी थी जो समय के साथ बढ़ती जा रही थी। कहते हैं कि बीमारी के दिनों में किशोर कुमार भी एक्ट्रेस को कभी-कभार ही देखने जाया करते थे और madhubala का ज़्यादातर समय अकेलेपन में रोते हुए ही कटता था। madhubala की बहन मधुर भूषण की माने तो madhubala लगभग 9 सालों तक बिस्तर पर थी। इसी दौरान वे बेहद कमज़ोर हो चुकी थी और उनका वजन बहुत कम हो गया था, जिसकी वजह से वह सिर्फ हड्डियों का ढांचा रह गई थी। एक्ट्रेस को इस बात का गम सताता था कि फिल्म इंडस्ट्री में उनके साथ काम कर चुके कई लोग उनका हालचाल तक पूछने नहीं आते थे। वे अक्सर इलाज कर रहे डॉक्टर से यह कहती थी कि वे मरना नहीं चाहती थी। आपको बता दें कि madhubala का महज 36 साल की उम्र में हार्ट की बीमारी के चलते निधन हो गया था। आपको बता दें कि फिल्म इंडस्ट्री madhubala को वीनस नाम से भी पुकारा जाता था। एक्ट्रेस के बारे में ये किस्सा काफ़ी मशहूर था कि वे इतनी खुश मिजाज थी कि अपनी हंसी नहीं रोक पाती थी। यही वजह थी कि एक्ट्रेस के हंसने की आदत के कारण फिल्म मुगले आजम का एक सीन पूरे सात दिनों तक शूट नहीं हो सका था।
Madhubala को बहुत कम उम्र में काम करना पड़ा था और इसलिए उन्होंने स्कूली शिक्षा ना के बराबर ही की, लेकिन उनमें सीखने की इतनी ललक थी कि सत्रह साल की उम्र में अंग्रेजी भाषा में महारत हासिल कर ली थी। ये खूबसूरत एक्ट्रेस किसी भी चीज़ को पूरा करने के लिए दिन रात काम करती थी। Madhubala ने सत्तर फिल्में की थी, लेकिन उनके साथ सिर्फ पंद्रह ही बॉक्स ऑफिस पर हिट रही थी। फिर भी उनके लिए लोग पागल रहते थे और उन्हें लगातार चाहते थे। यहाँ तक कि उनकी एक झलक के लिए लोग घंटों उनका इंतजार भी करते थे।